Hi friends, once again welcome to my channel Lakshmi Ayurved. Lakshmi Ayurved में एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है। And today's topic is aloe vera gel. आज मैं इस वीडियो में आपको एलोवेरा जेल के बारे में सभी इन्फॉर्मेशन दूंगी। इसके, इसे लगाने से आपको क्या-क्या बेनिफिट्स हो सकती है, ये हमारे स्किन के लिए किन किन स्किन प्रॉब्लम्स में ये काम आती है, इसकी प्राइस क्या है, इसे कैसे लगाना है, ये सारे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मैं इस वीडियो में आपको देने वाली हूँ। और जो फ्रेंड्स मेरे चैनल में नए हैं, मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, बगल में ही बेल आइकन है उसे भी दबा ले ताकि नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। So let's start our video that is called aloe vera gel. सबसे पहले मैं एलोवेरा जेल आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये पतंजलि कंपनी की एलोवेरा जेल है, ये पंचवटी कंपनी की है और भी बहुत सारे कंपनियाँ इसे बनाती है। आपको जिसकी मन आप ले सकते हैं। ये एलोवेरा जेल पतंजलि कंपनी जो है, अगर आप इसके पीछे पढ़ेंगे तो ये अपनी कंपनी का दावा करती है कि हर पाँच ग्राम में जो है नाइन्टी परसेंट जो है इसमें एलोवेरा के पल्प है और बाकी टेन परसेंट जो है अदर चीज़ें हैं। तो ये इसकी शुद्धता की पहचान होती है। बाकी आप जो चाहे ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और ये एलोवेरा जो है बहुत से लोग जानते हैं और बहुत से लोग यूज़ भी करते होंगे। एलोवेरा जो है स्किन के लिए एक वरदान है। एक्चुअली एलोवेरा की जो नेचुरल पल्प होती है वो भी अगर आप लगाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है, लेकिन हर वक्त हमारे पास अवेलेबल ना होने के कारण हम जो है अगर जेल का भी इस्तेमाल करेंगे तो भी जो है ये बहुत अच्छा फ़ायदा देती है। तो ये जो है हमारे त्वचा के लिए और बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। बहुत से लोग इसका फ़ायदा नहीं उठा पाते हैं लगाने के बाद भी, क्योंकि उन्हें सही तरीका नहीं पता होता है इसे लगाने का। तो इस वीडियो में अब मैं आपको सही तरीका भी बताऊंगी आगे। आइए देख लेते हैं कि इसके बेनिफिट्स क्या-क्या हैं। इसका जो पहला बेनिफिट है वो है स्किन को ये नेचुरल कलर में ले आती है। यानी कि जैसे जैसे उम्र बढ़ती है आदमी, आ, हमारी स्किन जो है वो थोड़ी सी डिस्कलर हो जाती है, कहीं वाइट कहीं थोड़ी सी जो है पिगमेंटेशन हो जाती है, थोड़ी सी काली काली हो जाती है। तो इस तरह की अगर डिसबैलेंस हो गई है आपकी स्किन तो ये एलोवेरा जो है एक सार आपके स्किन को कर देती है, यानी कि आपकी जो नेचुरल कलर है उसे ये ले आती है। ये जेल कोई भी फेयरनेस का दावा नहीं करती है क्योंकि ये आपको फेयर नहीं बनाती है, लेकिन आपकी जो ओरिजिनल स्किन है, चाहे आप सांवले हो, गोरे हो या काले हो, जो भी आपकी ओरिजिनल स्किन है वो बहुत एकदम ओरिजिनलिटी पे चली आती है और एक जैसा हो जाता है आपका स्किन। और जिन लोगों को पिंपल्स की समस्या है, यानी कि पिंपल्स आ, आते हैं अक्सर, वे लोग भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये पिंपल्स वाले एरिया में जहाँ जहाँ पिंपल्स आने के चांसेस हैं या आ चुके हैं, वहाँ आप जो है इसे थोड़ी सी लेके सर्कुलेट करके लगा लें और एक लेप कर लें और रात भर छोड़ दें। आप कुछ ही दिनों में, पाँच से छः दिनों में देखेंगे कि पिंपल्स जो है बहुत कम आ रही है या जो है बहुत उसकी आने की संख्या कम हो गई है।
ये जो है रिंकल्स में भी बहुत अच्छा काम करती है, यानी कि अगर आपको झुर्रियों की प्रॉब्लम है या तो झुर्रियाँ आ गई है आपके स्किन पे तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। उस केस में आपको नीम की पत्तियों को सुखा के थोड़ा पाउडर बना लेना है और उस पाउडर को इस जेल के साथ मिक्स करके आपको प्रयोग करना है। ऐसा करेंगे तो कुछ ही दिनों में आप देखेंगे, महीने दो महीने तीन महीने में आपकी रिंकल्स की जो प्रॉब्लम है वो बहुत हद तक कम हो गई है और आपकी स्किन फेयर, ग्लोइंग और एकदम टाइट टाइट लग रही है। तो ये रिंकल्स के ऊपर भी बहुत अच्छा काम करती है। अगर आपको काले दाग धब्बे हैं या तो पिंपल्स की वजह से बहुत गंदे निशान जो है कई बार छूट जाते हैं, इस तरह के कोई भी काले दाग धब्बे निशान में भी ये जेल जो है बहुत अच्छा काम करती है और बहुत इफ़ेक्टिव है। और ये जो है हमारे आँखों के नीचे जो काले घेरे हो जाते हैं, यानी कि अंडर आई जिसे हम कहते हैं, डार्क सर्कल, उसमें भी अगर हम इसे प्रयोग करते हैं, इसे अप्लाई करते हैं तो ये बहुत अच्छा काम कर सकती है। और ये जो है आप आँखों के आसपास के एरिया में भी लगा सकते हैं, क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल है, आयुर्वेदिक है, तो इसे आपके आँखों को भी कोई नुकसान नहीं होगा। आप आराम से आँखों के नीचे और ऊपर इसे लगाएं और रहने छोड़ दें रात भर। आप देखेंगे कुछ ही दिनों में जो है आपके काले घेरे जो है कम हो जा रहे हैं। और कई बार जो है स्किन हमारी ठंड में क्या होती है कि वाइटनेस हो जाती है, ड्राई हो जाती है, उस सिचुएशन में आप इसे मॉइस्चराइज़र के रूप में भी लगा सकते हैं। अगर आप मॉइस्चराइज़र नहीं लगा के इस एलोवेरा जेल को भी लगाएंगे तो जो है आपकी वाइटनेस जो स्किन में हो जाती है वो नहीं होगी। अगर स्किन कहीं कट गई हो या छिल गई हो या आप जल गए हो, इस सिचुएशन में भी आप इस जेल को लगा सकते हैं। इससे आपको बहुत ठंडक मिलेगी स्किन को और जो है बहुत हद तक चोट में या जलने में जो है राहत मिलेगी और उसे क्योर होने में भी मदद मिलेगी। आप एलोवेरा के जेल को लगा सकते हैं। तो ये थी स्किन के बारे में जो बेनिफिट्स है मैंने आपको बताया। आइए बालों की बात कर लेते हैं। बहुत से लोग जानते होंगे, बहुत से नहीं भी जानते होंगे कि बालों के लिए भी ये उतना ही उपयोगी है जितना कि स्किन के लिए। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं, बहुत ज़्यादा टूटते हो, झड़ते हो, या तो आपको रूसी की समस्या है, डैंड्रफ की समस्या है, आपके बालों की जो अंदर की स्कैल्प है उसकी त्वचा बहुत शुष्क हो गई है, ड्राई हो गई है, तो इन सारे सिचुएशन में जो है आप इस जेल का अगर प्रयोग करेंगे तो आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। क्या करना है आपको, कैसे लगाना है बालों में, जिस दिन आप शैम्पू करेंगे या शैम्पू करने से 15 मिनट पहले, 15 मिनट्स पहले आप एलोवेरा जेल को लें और अपने बालों के जड़ों में पूरे अच्छे से जो है मसाज करें। 5 टू 7 मिनट्स आप मसाज करें और 15 मिनट के लिए आप छोड़ दें।
और 15 मिनट्स के बाद आप कोई भी नेचुरल शैम्पू से जो है उसे अपने बालों को धो लें। ऐसा करेंगे तो आपके बाल मॉइस्चराइज होते रहेंगे और टूटना झड़ना भी कम हो जाएगा, बालों में चमक रहेगी और जो है जितनी भी बालों की समस्या है वो धीरे धीरे ठीक हो जाएगी। अगर आपकी स्कैल्प जो है ड्राई हो गई हो तो वो मॉइस्चराइज भी हो जाएगी, जिससे जब मॉइस्चराइज हो जाएगी तो धीरे धीरे बालों की जितनी भी तरह के प्रॉब्लम्स होते हैं वो धीरे धीरे ठीक होने लगेंगी। और जो है ये तो बालों पे कैसे अप्लाई करना था मैंने आपको बता दिया, अब स्किन पे कैसे अप्लाई करना है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। ये पतंजलि की Aloe vera Gel है, ये मैं थोड़ी सी अपने हाथों में ले लेती हूँ। ये देखिए बहुत कम क्वांटिटी में मैंने लिया है और इसे जो है आपको सर्कुलेट करते हुए यानी कि गोल गोल घुमाते हुए जिस एरिया पे आपको स्किन पे लगाना है इस तरह से आप सर्कुलेट करते हुए इसे लगाएं और दो से तीन मिनट तक इसी तरह से आप मसाज करें। धीरे धीरे ये आपके स्किन में आप देखिएगा एब्जॉर्ब हो जा रही है और टू टू थ्री मिनट्स मसाज करने के बाद कम्प्लीटली ये स्किन में जो है चली जाएगी और ये जो है बहुत अच्छा इफेक्ट दिखाएगी और काम करेगी। तो इस तरह से आपको इसे लगाना है, इससे आपको हंड्रेड परसेंट जो है रिजल्ट मिलेगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि आपके स्किन को आप इसे लॉन्ग टाइम लगा सकते हैं, आजीवन लगा सकते हैं, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल है। तो ये आप बेफिक्र होकर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और आइए देख लेते हैं इसकी प्राइस क्या है। ये जो पतंजलि की बड़ी वाली एलोवेरा है इसकी प्राइस है नाइन्टी रुपीज़, यानी कि नब्बे रुपये इसकी एम आर पी है। ये यहाँ क्रीम पे लिखी हुई है, आप देख सकते हैं। और ये जो पंचवटी की है इसकी जो प्राइस है ये भी है हंड्रेड रुपीज़, यानी कि सौ रुपये। तो आप जिसकी चाहे ले सकते हैं। होप मेरा वीडियो आज का पसंद आया होगा। अगर मेरा वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना ना भूलें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग सब्सक्राइब कर ले ताकि न्यू न्यू नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। आगे भी मैं बहुत सारे वीडियोस लाने वाली हूँ जो आपके लिए बहुत हेल्दी होंगी, आपके हेल्थ रिलेटेड होंगी, आपके स्किन रिलेटेड होंगी। सो हमारे साथ बने रहें। Till then have a nice time, bye.